हेलो दोस्तों वेलकम टू टॉगोराटन क्रेफ्ट आज हम लोग यह पेपर से ऐसे टोकरी कैसे बनाते हैं वह देखेंगे उसके लिए आपका पुराना कोई भी न्यूस पेपर आपका चलेगा तो देखिए पहले मैं न्यूस पेपर लिए हूँ लेके उसको ऐसे फोर इंच मार्क से लगबग लंबाई में उसको कट कर ली हूँ देखिए ऐसे वाला पतला उसका जो यह है निकलेगा लंबाई में वह आएगा मैं फोल्ड करके काटी थी अभी पतलासा कोई सिलाई या फिर आपके पास अगर कोई पतलासा ऐसे डंडी है तो उससे आप एक साइड से करने तो इसको फोल्ड करना शुरू करेंगे उसके अंदर मोडना सुरू करेंगे तो अईसे करके श्चरीपा को निकल के आएगा अब जब बनाईएंगे तो आपको असानी से आ जाएगा हवा चाल रहा है तो थोड़ा सा दिक्कत आ रहा है देखिए ऐसे करके यह अपने मौड़ के लास्ट में थोड़ा सा फेविकॉल लगा के चिपका देंगे कि ऐसे बहुत सारे रेड़ी कर लियूं अभी दो-दो करके लोंगी टोटा आठ पीस लेंगे लेके देखे एक के ऊपर एक रखेंगे ऐसे करके बीच में से रखेंगे आपको अगर मूस्किल हो रहा है, बीच में पहले आप नीचान लगा लिजियेगा, देखे एक के उपर रखेंगे, अभिलाष्ट वाला जो नीचे दो है, उसके नीचे लग रखेंगे और जो उपर था सबसे लाष्ट में गीजा है, उसके उपर इसको देगे, देखें ऐस करके रखेंगे कि चारों एक साथ मतलब फस जाए उसको और खुलना जाए मैं जितना हो सके आप लोगों को समझाने के कोशिस कर रही हूं फिर भी आपको अगर कुछ प्रॉब्लम होगा तो नीचे कॉमेंट सेक्षन में प्लीज बाताएगा देखिए ऐसे करके रखेंगे त जो दो पाइप रहेगा उसको लेंगे लेके देखिए बीच में से उसको फसा देंगे फसा के एक उपर जो देखिए ऐसे करके उपर आएगा और एक कॉट दोनों को लेके एक साथ ऐसे नीचे के तरब से उपर आ जाएगा फिर अभी उपर से जो उपर में जो कॉट था उ कड ऊपर आ गया आभी ऊपर वाला कड नीचे से ले जाके उसको जो दो पाइप उसके अंदर से लेकर आ जाएंगे दाद देखिए कि फिर एक बर ऊपर जाएगा नीचे का कड अंदर के तरफ इसको फसाते हुए लेके जाएंगे कि खिए इसको अभी नीचे लेके जाएंगे ले जाके वो जो दो पाइप है उसको अंदर खसा लेंगे उसके अंदर खसा के फिर देखिए अभी जो उपर वाला कॉड है उसको नीचे के तरफ ऐसे लेके जाएंगे ले जाके इसको उपर लेके आएंगे नीचे वाला जो पाइप है अभी उपर वाला नीचे ले जाएंगे फिर उपर लेकाएंगे दोनों को एक साथ उपर से नीचे घुमाके दोनों को ऐसे करेंगे जब यह जा देखिया अभी ट्यूब थोड़ा कम हो गया तो इसके अंदर ऐसे इसको फसा देंगे तो यह फस जाएगा और जब यह जहां ए कि देख़ा दुआ कि हो गया पाइप जोड़ ली हूँ अभी देखिये ऐसे करके कि देखिये ऐसे करके इसको करेंगे करके फीर ओ तो ढूब को ऐसे कि ल struck देखैंगे तो आपको समझ में आ जाएगा नीचे वाला पाईप एकभर नीचे बीडियोट esper about और दोनों को एक सथ उसको एक सद घुमा देल तो दोनों एक सथ एटा चोता हुआ ने की बेल के तरह घुस land लो जाएगा ओ तेटियों से एसे कुमा ली हो गुमा के उसको दिखे उसके नीचे से ऐसे खरकर फनाओ के फिर उपर में जो दो कॉढ्ड जो सको बिन रही हुं जिसको तो इसको दोनों को आपास में इस तरह करके फसा गये में और जो आट पाइप फिस जैसा था ऐसे ही रहेगा इसे और जो souhaite W ुआ से रहे उसीं को हम लोग जब कुछतब होगा तब उसके साथ एक एक करके पाइप जोड़ते जाएंगे और उसको वह ऐसे ही करके घुमा के उसके अंदर फसा के उसको बीनते जाएंगे अभी बनाई है अभी लॉकडाउन का टाइम है आप ऐसे ही घर में इसके लिए कुछ चाहिए भी नहीं है पुराना न्यूस पर चाहिए और कुछ नहीं चाहिए इसके लिए और थोड़ा सा ग्लू चाहिए और अपने बच्चों को भी इंवर्प्र कर सकते हो इसमें देखिए ऐसे करके उसको बना रही हूं तीन-चार लाइन ऐसे बनाना पड़ेगा तीन-चार या पांच लाइन भी अब बना सकते उसका कोई नहीं है कि ऐसे करके बना रही हूं अभी देखिए जो दो-दो कॉड अभी बीच में जैसे बेस बना रही थी तो उसको दो-दो करके पाइप को एक सत कर रही थी अभी जितने भी पाइप है सब को अलग कर लेंगे देखिए अभी एक-एक करके तीन चल लाइन बना के बाद एक-एक करके पाइप को ऐसे करके जब दो-दो फसा रही थी अभी एक-एक पाइप को फसा आते जाओंगी इसके अंदर तो यह फैल जाएगा आपको टोप्री ज ऐसे करके पुरा सारे पाइप को डिवाइड कर लेंगे अभी तोड़ा सा फैला के इसको बनाते जाएंगे सेम प्रोसेसे बस मतलब उसको-डिवाइड कर दिया ओंगी एक को फसा यह ठीstorm दोनों को ऐसे करके उपर-दीचे जैसे पाइप लेके जा रही थी दो-पाइप को ऐसे ही करके ले जाके और अगर ज्यादा बीच में गैप आ जाएगा तो उसको थोड़ा दबा किजिएगा तो एक दम अच्छे से होगा थोड़ा सा फैला फैला के करेंगे तो वो थोड़ा फैला हुआ को टरी बनेगा अगर आपको ज्यादा अंदर अंदर रहेगा तो वो थोड़ा अंदर के तरफ हो जाएगा ऐसे करके इसको बनाते जाओंगी देखे इतना दूर तक बनाई हूँ अभी आपको इतना छोटा ही बनाना है तो इधर से ही काट कर देंगे यह जो लंबा वाला जो यह है पाइप है इसको कट करके अंदर के तरफ उसको मोड के उसके अंदर से फसा के उसको यह कर दूंगी अगर आपको थोड़ा सा मैं यह दूसरा डिजाइन यह छोटा क्वाटरी बनाने के लिए बस इतना दूर में हम लोग फिनिस कर देंगे इसको तो अभी जैसे बड़ा ब ठीड़ा हुटा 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 उस टाइप कए तरह इसको प्रज अब ना लिए हो है कंड़ में धेन पर उसको फैला देंगे ऐसा करके नीचे में चैप्टा करके देखिए चार पंच लाइन बना ली हूँ बनाने के बाद ये मूह थोड़ा फैला हुआ बरतन में किनारी में जैसे फैला हुआ रहता है उस ट्रैप का फैल गए अभी ये खतम कर देंगे इदा तो इसको काट कर दी हूँ जो एक्स्ट्रा था तो अभी जो अंदर के तरफ ब होगा तो काटना पड़ेगा नहीं तो इसके अंदर से फचा के अंदर के तरफ लेके चले जाएंगे आपको जा अंदरके तरफ लेकर चले जाए। अगर जादा लंबा होगा तो थोड़ा सा कट कर लेंगे कट करके उसको ऐसे अंदर के तरह फसा देंगे देखे यह पूरा कमप्लीट हो गया अभी देखे यह जो कालर है एसे यान पेंट्स का जो ग्लॉसी पिनिस का कालर होता है वो कालर से मैं योलो और एक में ब्राउन इसमें मैं कालर नहीं क्यों बस आपलों को दिखा रही हो वीडियो कैसा लगा नीचे कॉमेंट सेक्शन में प्लीज बाताईएगा मिलते आगले वीडियो में बाई